नमस्कार मैं मानसी आप देख रहे हैं राइट 24 न्यूज, राइट 24 न्यूज में आपको स्वागत है टीम मिनिया ने नियूजिलेंड के खिलाब सीरिस में नए बनने नियमों के तहर पहली बार मिदार पर उतरेगी कप्तान विराज कोली ने इन नियमों में कुछ को कठिन तो कुछ को रोचक बताया आएट 24 न्यूज की खास रिपोर्ट टीम इंडिया और न्यूजिलेंड के खिलाब सीरिस में नए बनने नियमों के तहर पहली बार मैदान पर उतरेगी बारती कप्तान विराज कोली ने इन नियमों में कुछ को कठिन तो कुछ को रोचक बताया कोली ने मैच से पहले प्रेस कॉंफरेंस में कहा कुछ नियम काफी कठिन है बल्लेबाश के क्रिस पर पहुँचने के बाद अगर बल्ला हवा में उठ जाता है तो भी वह नौट आउट होगा DRS में अमपायर के फैसले का नियम कुछ नियम है जो काफी रोचक है कैच लपकने को लेकर भी नियम है इन नए नियमों के बारे में जानकारी जरूर है शुरुआत में कठिनाई होती है लेकिन हमें इसकी आदत हो जाएगी ये अच्छी बात है नए नियमों से खेल और रोचक हो जाएगा आपको मैदान पर कई बातों पर ध्यान देना होगा जिससे खेल के दोरान जरूरी बातों पर फोकस बढ़ेगा नए नियमों के तहट बड़ा बतलाव ये होगा कि टीम DRS के तहट रिव्यू नहीं गवाएंगे ICC ने एमपायरों को ये अधिकार भी दिया है कि वो बजसलूकी की घटना पर खिलाडियों को बाहर भी कर सकते हैं बाकी सबी अपरादों से ICC की आचार सहिंता के तहट निप्टा जाएगा बल्ले की बीच की मोटाई और किनारों की मोटाई को लेकर भी पावंदिया हैं इसके अलावा क्रिस पार करने के बाद भी अगर बल्ला हवा में है तो बल्लेबास को रन आउट नहीं माना जाएगा लगातार अपडेट रहने के लिए हमारे चानल को सस्क्राइब जरू कीजेगा ताकि हम आप तक पहुचा सके पैचान सच्चाई की मैं ही मानशी उपाद है, Arrive 24 News